अच्छा, भड़काऊ भाषण क्या होता है? हम अपने शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार पर सवाल पूछ रहे हैं आपके माध्यम से, तो ये भड़काऊ है।
मोदी की छवि खराब कर रहे हैं।
प्रधानमंत्री से सवाल पूछ रहे हैं तो छवि खराब हो रहा है। आपका क्या काम है? आपका नोट में चिप दिखाना, हाँ, लोगों को गुमराह करना, लोगों का ध्यान भटकाना, ये आपका काम है।
जनता काम करेगी, जनता के पास काम होगा तभी तो जनता काम करेगी। खाली बैठी हुई बेरोजगार है जनता। टीचर सही तरीके से बीस अवेलेबल नहीं है, जम से कम से कम पच्चीस होने चाहिए। साइंस के टीचर बस एक है।
शिक्षा, शिक्षा पर क्या प्रधानमंत्री की कोई जिम्मेदारी नहीं?
इस, इसमें आप प्रधानमंत्री मोदी को पूछेंगे या फिर दिल्ली के मुख्यमंत्री को पूछेंगे?
अरे पहले पीएम आता है कि सीएम आता है?
लेकिन एक राज्य जो है मुख्यमंत्री के हाथ में है, तो उनसे आपने कभी सवाल किया?
मुख्यमंत्री के हाथ में है, क्यों नहीं कर?
हाँ, स्कूल में जाके पढ़ाई करते हो या नहीं करते हो?
सामने आएंगे तब करेंगे ना, सामने आए सामने करेंगे ना।
हाँ, हाँ,
मुख्यमंत्री को लाइए बात करें, हमारे हाथ में थोड़ी है।
हाँ।
लाइए मुख्यमंत्री को, हम बात करते हैं।
शिक्षा मंत्री कौन है दिल्ली?
शिक्षा मंत्री के दिल्ली के जो अभी न्यू बनी है, मनीष सिसोदिया को तो हटा दिया गया ना।
हाँ, क्या नाम है? क्या नाम क्या है उनका?
आतिशी, आतिशी शर्मा बता दिया, आतिशी शर्मा शायद से मैं भी यही कुछ है।
ये देखिए, वो किसी और ने बताया। क्या क्या नाम है पूरा? शर्मा है वो।
हम क्या करें, याद करके क्या करें?
हाँ, क्यों नहीं कर रहे हैं आपके, मतलब आपको ये तो पता होना चाहिए कि आपके जो है शिक्षा मंत्री, बताइए शिक्षा मंत्री के लिए कह रहे हैं कहीं की तोप नहीं है।
कहीं की तोप थोड़ी है तो याद थोड़ी करवाते हैं सब चीज़ें स्कूलों के अंदर।
हाँ,
शिक्षा मंत्री के लेके हम क्या करेंगे?
तो इसमें टीचर की गलती है या प्रधानमंत्री मोदी की, कि अगर टीचर नहीं पढ़ा रहा है, वो याद नहीं कर रहा है? आप
तो हम कह रहे हैं प्रधानमंत्री की गलती है, हमने कहा, वो कह रहे तो उनका कॉलर पकड़ी, हमारा क्यों पकड़नी है आप?
हाँ, वो कह रहे हैं ना, हाँ, तो आप बोल रहे थे ना, उनका समर्थन कर रहे थे।
उनका कॉलर पक... नहीं, हम उनका समर्थन नहीं कर रहे, हम अपना, हम अपना लेंगे ना पक्ष, उनका पक्ष वो लेंगे।
हाँ, हाँ, कौन सी क्लास में है अभी?
हाँ, हम अभी इलेवेंथ।
इलेवेंथ में है।
हम्म,
तो आप चाहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी आपको इलेवेंथ में ही नौकरी दे दे?
मैंने थोड़ी कर रहा हूँ, प्रधानमंत्री खुद आए, प्रधानमंत्री अपना काम।
हाँ, नौकरी आपको इलेवेंथ में ही मिल जानी चाहिए।
मैंने नहीं बोला, मैंने तो नहीं बोला मेरे को चाहिए अभी।
आप प्रधानमंत्री, आप प्रधानमंत्री का एजेंट बन के आए हैं कि पत्रकार?
हाँ हाँ, मैं पत्रकार हूँ, पत्रकार हूँ।
एजेंट लग रही हैं, एजेंट तो लग वो इसलिए ना ना शिक्षा, शिक्षा पर क्या प्रधानमंत्री की कोई जिम्मेदारी नहीं है?
ये ये आप बोलते हैं, आप भड़काऊ भाषण देते हैं कलीम शेख जी। हाँ हाँ, नहीं देखिए जिम्मेवारी है, उनका काम है स्कूल अच्छे बना के देना।
आज भारत, आज भारत के गांव-गांव में स्कूलें बंद हो रही हैं, नहीं दिख रहा आपको?
हाँ, कितने स्कूल खुलवाए भी हैं बीजेपी सरकार ने।
कितने खुलवाए, कितने खुलवाए आप बताइए ऑन कैमरा कितना?
हाँ, आंकड़ा चेक कीजिए ना, गूगल कर लीजिए, गूगल पे आ जाएगा अभी।
गूगल कर रहा हूँ, गूगल का खाली उद्घाटन है, खाली उद्घाटन है, कार्य कहीं नहीं है।
नौ साल बेमिसाल है। हाँ हाँ हाँ, आपने, आप गए हैं एक एक जगह पे?
हाँ हाँ हाँ, बहुत बहुत जगह गए, जहाँ जहाँ एम्स की बात रही वहाँ एम्स अभी भी नहीं है।
हाँ, एम्स बने हैं, क्यों नहीं बने हैं?
कहाँ कहाँ पर बनी है?
हिमाचल में एम्स बना है, हरियाणा में बन गया, और कहाँ कहाँ चाहेंगे आप, कहाँ कहाँ चाहेंगे?
बना है, बन गया, रेडी, रेडी है। हर, हर दिन एक एम्स बता रहे हैं आप लोग, कहाँ बन रहा है?
हाँ हाँ, तो एक बात बताइए कि मतलब ये कि प्रधानमंत्री मोदी के पास जो है वो ऐसी जादू की छड़ी होगी कि वो हम बम बम करके जो है वो बना देंगे।
तो नौ साल में कितने एम्स मैडम आपको, आपको पीछे से पैसा सत्ता पकड़ा रही है तो बराबर टॉक टाइम दे रहे हो आप।
हाँ,
हाँ, आप लोग देखिए, आप लोग डरे हुए और बिके हुए लोग हो।
हाँ हाँ, आपको ऐसा क्यों लग रहा है?
हाँ, मुझे लग रहा है ना, क्योंकि हमारा आप लोगों ने जनता का सुपारी ले लिया है।
हाँ हाँ, जनता का सुपारी ले लिया है।
हाँ हाँ हाँ, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, महिलाओं पर अत्याचार, ये सब हमारा मुद्दा नहीं है।
हाँ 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 हाँ, बिल्कुल है।
तो आप तो अभी बता रही उसको डरा रही हैं।
तो एक बात बताइए, जब अभी मैं, चलिए ठीक है, आपने आ, महिलाओं की सुरक्षा की बात कर दी, दर्शकों सबको याद होगा कि अभी शाहबाद डेयरी के अंदर जिस तरीके से साक्षी गौतम को मार दिया, वहां पे प्रधानमंत्री मोदी नहीं थे, आप जैसी जनता ही थी जो नहीं बचा पाई।
लॉ एंड ऑर्डर किसके अंडर आता है?
है? तो वहां पे मतलब पहले लॉ एंड ऑर्डर करते हैं कि तब बचाना, अगले दिन बचाई जाती वो।
क्यों आप इसको धर्म से जोड़ रही हो क्या?
जब जब वो जब वो उस वक्त मर रही थी तो जो लोग वहां से निकल रहे थे उन्होंने बचाया क्यों नहीं?
अरे नहीं, ये दिल्ली की ये अच्छा एक बात मैं तो बोल रहा हूँ कि समाज में भी इस तरह का डर आप ही ने तो फैलाया है।
हाँ, हाँ, हाँ। मतलब ये ये बोला गया है कि किसी कोई मर रहा है, कोई किसी को मार रहा है तो बचाओ नहीं जाके।
अभी इनके पास बचाया क्यों नहीं जाए?
हाँ, क्यों नहीं बचाया होगा? कितने लोग निकले हैं?
कौन जनता?
हाँ, हाँ, हाँ,
मैं देखिए समाज भी जिम्मेदार है, ये नहीं है।
हाँ, तो फिर ये बोलिए ना कलीम जी कि समाज भी जिम्मेदार है। हाँ,
हाँ, लेकिन आप लोग उसे जो है धर्म का एंगल दे रहे हो ना।
धर्म का एंगल तो अभी तक मैंने दिया ही नहीं।
आप कुकर में पकाया, उसमें जात धर्म का एंगल है।
हाँ बिल्कुल पका। हाँ, मेरा सवाल आपसे ये था, मैंने आपसे ये सवाल किया था उस वक्त कि जब ऐसा कोई जब ऐसा कोई वो कार कांड सामने आता है तो उसको लव जिहाद का एंगल क्यों दिया जाता है?
ये जिस तरह नहीं, मेरा सवाल आप नहीं सुने, आपका सवाल बहुत वाहियात है ना, क्यों दिया जाता है?
मैंने ये सवाल आपसे पूछा था।
आप ही लोग तो देते हो, टीवी में बैठ के डिबेट कराते हो आप लोग, आप ही लोग देते हो, हम जनता को नहीं देते।
हाँ हाँ, मतलब आप आप देखिए तोड़ मरोड़ के कलीम शेख जी आप जो है, हाँ
हम तो चाहते हैं, हम जनता चाहते हैं कि इस टाइप के जो घृणित मानसिकता के लोग हैं इसे तुरंत सजा मिले, और ये हमारे समाज में रहने लायक लोग नहीं हैं इस टाइप के।
हाँ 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 हाँ।
हाँ
अच्छा, मीडिया वालों के लिए आपने गाना बना दिया है, कुछ सुना दीजिए जरा।
हाँ, क्या सुना है आप ही, आप, आप पर तो जरूर है,
हाँ हाँ हाँ, हमारे मेरे पे जरूर है कलीम शेख जी, आप मेरे पे डायरेक्ट आ जाते हैं।
जरूर।
हाँ
हाँ, क्योंकि आप वो हमें धर्म जात के नाम पर बांटती हैं, तो उस पर है कि हिंदू मुस्लिम झगड़े में हमको न डालो, हमें जिंदा रहने दो ऐ मीडिया वालो, हिंदू मुस्लिम झगड़े में हमको न डालो, हमें जिंदा रहने दो ऐ मीडिया वालो, न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, जख्म बेरोजगारी के खाए हुए हैं, दगाबाज हो तुम ये हम जानते हैं, तुम्हारी मक्कारी को पहचानते हैं, ये रंगी कहानी तुम्ही को मुबारक, ये झूठी कहानी तुम्ही को मुबारक, हमारी तरफ से ये कैमरे हटा लो, हमें जिंदा रहने दो ऐ मीडिया वालों।
हाँ हम्म हाँ हम्म, क्या बात, हाँ हाँ हम्म,
तो ये
क्या बात है, क्या बात है। देखिए बहुत बड़ा गाना जो है, बढ़िया गाना जो है कलीम शेख भाई ने यहाँ पे सुना दिया।
एक बात तो दाद देनी पड़ेगी कलीम शेख भाई कि देश का कुछ हो चाहे ना हो, लेकिन आपका बॉलीवुड में अगला एक्टिंग में नाम आने वाला है बहुत जल्द जो है।
नहीं नहीं, ये आप, ये आप, ये आप गलत कह रही हैं।
देखिए बॉलीवुड वाले आपको बुला लेंगे। हाँ, बॉलीवुड वाले बुलाने वाले हैं आपको।
आपके मुंह में घी शक्कर।
हाँ देखिए, मतलब कहीं ना कहीं जो है फुटेज तो पूरी ले रहे हैं कलीम शेख भाई भी। चलिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Saugandh TV.
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।